हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। चलिए आज बनाते हैं टेस्टी सा bread pizza. इसके लिए मैंने तीन ब्रेड लिए मैंने ब्राउन ब्रेड लिए आप वाइट भी ले सकते हैं। जब तक है ना पिज़्ज़ा की तैयारी करते हैं, तब तक मैंने ना तवा भी गर्म करने के लिए रख दिया है। मैंने पिज़्ज़ा टॉपिंग ली है, जो कि मैं ना ब्रेड के ऊपर अच्छे से फैला दूँगी। आप चाहे तो पिज़्ज़ा टॉपिंग की बजाय मेयोनीज और सॉस भी लगा सकते हैं, पर अगर पिज़्ज़ा टॉपिंग लेंगे तो आपको केवल एक ही चीज़ लगानी पड़ेगी, दोनों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तीनों ब्रेड पे मैं अच्छे से पिज़्ज़ा टॉपिंग फैला दूँगी। ये देखिए मैंने अच्छे से लगा लिया है और मैंने ना अलग से पहले से ही है ना वेजिटेबल सोते करके रख दी थी, प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च। उनको भी है ना मैं इन ब्रेड पे अच्छे से फैला दूँगी। ये देखिए मैंने चीज़ लिया है, चीज़ को मैं अच्छे से तीनों ब्रेड पे ना स्प्रेड कर दूँगी। मैंने चीज़ ग्रेट किया और तीनों ब्रेड पे लगा दिया। मैंने चिली फ्लेक्स लिया है और ओरिगेनो लिया है, ये भी मैं तीनों ब्रेड के ऊपर डाल दूँगी। आप चाहे तो बाद में भी डाल सकते हैं, मैं थोड़ा पहले डाल रही हूँ, बाद में भी थोड़ा मैं डाल देती हूँ टेस्ट के लिए। और इसमें ना नमक की ज़रूरत नहीं है अलग से डालने की, क्योंकि जो पिज़्ज़ा के लिए वेजिटेबल्स सोते की थी उसमें भी नमक होता है, ओरिगेनो में भी नमक होता है। हमारा तवा भी गर्म हो चुका है। अब मैं तवे पे ना बटर लगाऊंगी थोड़ा। आप घी या ऑयल भी लगा सकते हैं, पर बटर का ना एक अलग ही मस्त सा टेस्ट आता है। इसके लिए मैंने देखिए बटर डाला तवे पे, इसको अच्छे से पूरे तवे पे फैला दूंगी। और अभी ये तीनों ब्रेड मैं इसके ऊपर रख दूंगी। और आंच है ना हमको स्लो ही रखनी है, क्योंकि ब्रेड पतली होती है फिर वो जलने का डर रहता है। तीनों ब्रेड को मैंने तवे पे रख दिया है। अब मैं इसके ऊपर है ना एक प्लेट ढक दूंगी, क्योंकि प्लेट ढकने से क्या है वो जल्दी पकेगा और इसको बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। दो तीन मिनट के अंदर है ना ब्रेड एकदम मस्त करारी हो जाती है और चीज़ भी मेल्ट हो जाता है। ये देखिए मैंने पकने के लिए छोड़ दिया है bread pizza को। दो मिनट के बाद चेक करेंगे। ये देखिए अभी प्लेट हटाते हैं, देखते हैं। अरे वाह, पिज़्ज़ा तो बन के रेडी हो गया है। Bread pizza बहुत ही फास्ट बनता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए bread pizza तैयार हो गया है। आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कैसा बना।